ऐलो दोस्तों तो कैसी है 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 आप उमीद करता हूँ आप भी ठीक ऊंगे और आपकेऑ घर्स होंगे तो आप देख सकते हैं अःद मुर्गों के लिए कुछ वार lesson लेके है तो आप देख सकते हैं कितने सोक से खा रही है बहुत ही शोग सकते हैं यहरा तरह हम इनको तीड के अंदर गउं और बाजरा जेते हैं दोस्तों तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे शेटे पर नहीं रेबिट आ चुके हैं अभी तो यह नहीं नहीं है इसी वज़े से तोड़े ड्रेव हैं लेकिन आने वाले कुछ दिनों के अंदर यह शेट हो जाएंगे यह और उमीद ही तो यही है कि यह भी यहां पर ब्रीड करेंगे और भुड़े विर्स बाहर निकाल दे आए तो आप देख सेके बाहर आपके किसमे पूस नए वाले पिजन्स को बाहर निकालते ही देखे पुराने वाले वाले पिजन्स है जो उनके घर क्यां अंदर चलेगे ने तो दोस्तों आप felt तो आप देख सकते हैं दोस्तों इनको हमने बाहर छोड़ दिया है तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी कबुत्र अभी तक उड़ रहे हैं नीचे नहीं उत्रे हैं गर के चारों तरह पी बंड़ा रहे हैं अब जो आगये निकल गए है नजर टारह रही दोश्तों के निजल नजर इनकोओं यह तो देखते हैं यह कब तक वाप फिस आते हैं देखे दोस्तों हमारी कबुत्र आ गई है लगता हम उत्रेगे नीचे लेकिन नहीं उत्रे उत्र निखल गए हैं दोस्तों तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पीजन्स है जो आ गए हैं सेटप का गेट अभी बंद है तो यह अंदर नहीं जा पा रहे हैं तो गेट खोलते हैं और वेट करते हैं इनके अंदर जाने का दोस्तों मैंने पीजन्स को अंदर डाने के लिए जैसे गेट कोला सारे के सार तेर वाला पेर है जो आ चुका है वापिस है और यह अच्छी बात है कि हमारे गर का पका हो चुका है अज़ लगबगत तीन बजे के आसपास अमने निकला था और अभी जो टाइम है वह साम के 7 बजे ने वाले है दोस्तों और अब जाकि हमारा यह तेर है जो अंदर आ गया है सेट अप का दरवाजा है जो मैंने खोला था ताकि पीजन अंदर आ जाई तब ही जो सारी मुर्गी है वह बाहर निकल गई तो दोस्तों हमारे रेबिस में अभी जो एफ तुछ खाया पिया कास नहीं है तोड़ा बहुत गर्मी की वज़े से स्वाइद इनों ने कम खाया होगा तो कल तक देखते हैं नए वाले मेल के साथ इस पुराने वाले मेल की फाइट हो रही है दोस्तों आज इस पेर को हम बाहर ही रखेंगे कि जो इसका केस्ता उसके अंदर रिबिट आगे है तो इस वज़े से इनको ब